साथियों नमस्कार, आप सभी साथियों को आपके अपने YouTube channel Phalahari आयुर्वेदिक औषधि केंद्र में मैं पुनः एक बार स्वागत करता हूं। साथियों साथियों आज अपन बात करेंगे एक ऐसे विषय के ऊपर, एक ऐसे डिसीज के ऊपर जो कि आज महामारी के रूप में हमारे आपके बीच में फैल रही है। साथियों आप सब देख रहे हैं साथियों, बहुत सारे पेशेंट हमारे पास आते हैं, हम उनसे चर्चा करते हैं और उनकी मैं जब लाइफ स्टाइल समझता हूँ तो लगता है कहीं ना कहीं ये खुद इसके जिम्मेदार थे। साथियों वो बीमारी है डायबिटीज। साथियों डायबिटीज है क्या? साथियों जैसा कि आप जानते हैं कि यह बीमारी जो है यह मेटाबॉलिक डिसीज है, यानी कि पाचन की समस्या, जो पाचन संबंधी समस्या हो जाती है ये उसकी डिसीज है। और मैं आपसे बात करना चाहता हूँ कि ये एक ऐसी डिसीज है साथियों जो कि महामारी के रूप में उभर रही है। साथियों हमारा आपका रहन सहन, हमारा आपका खान पान इतना ख़राब होता चला जा रहा है साथियों कि कोई चीज़ हम सिस्टमेटिक तरीके से नहीं कर पा रहे हैं। और ये जानते हैं साथियों कि हमारी जो शरीर है ये ये कोई भट्ठी नहीं है, ये हाड़ मांस की बनी हुई शरीर है साथियों। यानी कि इसका भी एक नेचर होता है, इसकी भी एक सीमाएं होती हैं किसी भी चीज़ को एक्सेप्ट करने के लिए, किसी भी चीज़ को बर्दाश्त करने के लिए। साथियों साथियों इसके अंदर हम कुछ भी डालते चले जा रहे हैं, हम कुछ भी खा रहे हैं, कितना रेस्ट लेना चाहिए, क्या खाना चाहिए, क्या नहीं खाना चाहिए, अगर हम कितना इसको एक्सरसाइज करना चाहिए, कितना हमको अपने स्वास्थ्य के लिए समय देना चाहिए, ये हम नहीं दे पा रहे हैं साथियों। इसलिए बीमारी बहुत ज़्यादा बढ़ रही है। साथियों जो हमने देखा, जो हमारे पास लोग आते हैं, अक्सर डायबिटीज़ के हमारे पास वही लोग आते हैं जो कि दिन भर कुछ ना कुछ खाते ही रहते हैं, पहला चीज़। दूसरा चीज़, उनकी लाइफ स्टाइल ऐसी है कि लगभग रात को एक बजे तक, दो बजे तक सोना और दिन में दस से ग्यारह बजे तक उठना। उठेंगे तो उठते ही बेड पे ही उनको चाय चाहिए साथियों। चाय में रहता क्या है? आपका शुगर, शक्कर। और शक्कर के बारे में आप सब जानते हैं कि शक्कर को स्लो पॉइजन कहा कहा गया था साथियों। शक्कर आप जानते हैं कि आचार्य वाग्भट जी ने इसका कितना बड़ा विरोध किया था और उन्होंने सिर्फ गुड़ के बारे में वर्णन किया गया था, क्योंकि शक्कर में आपके कुछ नहीं बचता। आपको पता है या कि पता कीजिएगा कि जो शक्कर की मिल होती है, जो उसकी फैक्ट्री होती है, जहाँ पे ये तैयार की जाती है, वहाँ पे इतने खतरनाक खतरनाक केमिकल को डाला जाता है कि अगर उस केमिकल को ज़मीन में डाल दिया जाए, किसी फसल में डाल दिया जाए, किसी पौधे पे डाल दिया जाए तो वो नष्ट हो जाता है साथियों।
आप सर्च करेंगे यूट्यूब में तो आपको बहुत सारा डिटेल इसका मिल जाएगा। जब वो शक्कर हमारे शरीर में किसी न किसी के माध्यम से जाएगी, चाय के माध्यम से जाएगी, दूध के साथ शक्कर खा रहे हैं, मीठा के रूप में लोग शक्कर खा रहे हैं, तो निश्चित तौर पे वो बीमारी होना ही है साथियों। और वो एक नहीं कई बीमारी ला देती है साथियों। अपन एक तो ये बात है, दूसरा चीज़ साथियों, हम जब प्रॉपर एक्सरसाइज नहीं करते, जो भी हम डाइट लेते हैं उसमें से शक्कर की मात्रा यानी ग्लूकोज की मात्रा, सुक्रोज की मात्रा बहुत ज़्यादा रहती है साथियों। तो जब सुक्रोज की मात्रा बहुत ज़्यादा रहती है और उसके हिसाब से हम उसको पचा नहीं पाएंगे तो हमारे शरीर में स्टोर हो जाती है। आप जानते हैं कि जो भी हम खाना खाते हैं वो ग्लाइकोजन के रूप में हमारे शरीर में स्टोर होता है और इंसुलिन उसको ग्लूकोज के रूप में कन्वर्ट करता है। उसका जब मेटाबॉलिक प्रोसेस होता है तो वो एनर्जी के रूप में ग्लूकोज बदल जाता है और हमारी शरीर उसको उपयोग कर लेती है। साथियों, हमने डायबिटीज़ में दो तीन चीज़ें देखा है। एक तो उनका सोने का तरीका बिल्कुल गलत है। एक बजे दो बजे सोएंगे, फिर दिन में ग्यारह से बारह बजे तक, दस बजे तक लोग उठते हैं, तो पूरी दिनचर्या उनकी वीक रहती है। दूसरा चीज़ आप सब जानते हैं कि जो आयुर्वेद का सिद्धांत है उसमें ये कहा गया है कि सुबह का भोजन राजाओं की तरह, दोपहर का भोजन महाराजाओं की तरह और शाम का भोजन कंगालों की तरह। शाम शब्द लिखा हुआ है, मतलब इवनिंग टाइम, रात नहीं लिखा है। यानी रात्रि का भोजन कहीं पे वर्णन ही नहीं है। आयुर्वेद में भी आप देख सकते हैं, अष्टांग हृदयम काफ़ी फेमस पुस्तक है साथियों, जो कि हर घर में होनी चाहिए। उसमें ये नहीं कहा गया है कि आप रात को खाना खाएं। देखिए साथियों, कुछ पाने के लिए तो कुछ खोना पड़ेगा। अगर हम चाहते हैं कि हम स्वस्थ रहें तो हमको अपनी दिनचर्या तो मेंटेन करनी पड़ेगी। यानी कि हम शाम को बहुत लेट से लेट सात बजे के पहले पहले हम खा लें। आप अक्सर देखते होंगे कि जैन धर्म में लोग समय से खाना खा लेते हैं, यानी कि लगभग शाम दिन ढलने के पहले। जो जानकार हैं, जो नई पीढ़ी हम उसकी बात नहीं करेंगे, लेकिन जो उनका रिवाज है उसके हिसाब से वो खा लेते हैं। और हम आप चाहें तो क्या संभव नहीं है। और शाम का भोजन वैसे भी कहा गया है कि कंगालों की तरह खाया जाता है, यानी कि मतलब कम से कम जो भी मिल गया रूखा सूखा आपने खा लिया। तो हमारा जो कहने का तात्पर्य है साथियों कि शाम का भोजन हम पहले कर सकते हैं, जो चीज़ चाहेंगे वो सब कुछ संभव हो सकता है। अगर हम आप चाहेंगे तो संभव हो जाएगा साथियों। तो उसको अपन फास्ट से फास्ट करें साथियों। हमको, मैं अपने बारे में बताऊंगा, ऐसा नहीं कि आप सोचें कि ये लेक्चर दे रहे हैं, हमको बता रहे हैं लेकिन खुद नहीं करते होंगे। मुझे भी कुछ बीमारियां थीं, अक्सर मुझे गैस्ट्रिक रहती थी, मैं बहुत ज़्यादा परेशान रहता था, डकारें आती थी। लेकिन मैंने देखा कि किन वजहों से होती है। तो अपन ने अक्सर देखा कि जब अपन दही, मट्ठा, बैगन, कद्दू, कटहल से बनी चीज़ें खाते हैं तो मुझे ये होती है। और अपन एक चीज़ और देखा कि जब हम जितना लेट हम खाना खाते हैं उतना ही मुझे होती है। एसिडिटी, कब्ज बहुत ज़्यादा होती थी, यहाँ तक कि ऐसा लगता था कि ब्रेन में पूरा चढ़ जाता था, बहुत दिक्कतें चलती थी। और शुरू में अपन एलोपैथ मेडिसिन के ऊपर डिपेंड करते थे।
जो एंटासिड मेडिसिन आती हैं उसके अपन सेवन करते थे, बिकासोल कॉम्प्लेक्स लेते थे और उसका जो सिरप आता है कुछ आराम रहता था, लेकिन कब तक उस मेडिसिन को अपन ले सकते थे। और एलोपैथ मेडिसिन आप सब समझ सकते हैं कि एक मर्ज को ठीक नहीं करेगी और दो मर्ज आपको गिफ्ट में दे देगी, जिसके लिए आपको पैसा अलग से नहीं देना पड़ेगा, गिफ्ट में डिसीज आपको मिल जाएगी साथियों, है ना। <clears throat> थोड़ा सा ये व्यंग्यात्मक बात थी। साथियों अपन बात करेंगे कि जब हमने महसूस किया अपन फास्ट खाना खाना शुरू कर दिए, पाँच बजे, छः बजे, सात बजे तक अपन खा लेंगे और हल्का से हल्का खाना खा लेते हैं। अब साथियों बढ़िया छः बजे बहुत ही बेहतरीन तरीके से नींद खुलती है, फ्रेश हो जाते हैं, कंटिन्यू एक्सरसाइज करते हैं, फिट पूरी तरीके से फिटनेस अच्छी रहती है साथियों। अब कब्ज, एसिडिटी ये हम जानते ही नहीं कि अब कैसी रहती है। कभी-कभी तो नेचुरली हर इंसान को हो जाता है एक आध दिन दो दिन के लिए, तो उसके अलावा जो पहले हुआ करती थी अब वो साथियों कभी नहीं होती। तो अपन कहना चाहते हैं कि अगर हम ये परिवर्तन ना करते तो हमको भी आज मेडिसिन पे आश्रित रहना पड़ता और हो सकता है कि कब्ज एसिडिटी की वजह से आज दूसरा भी रोग हो सकता था साथियों। साथियों अपन ग्लूकोज चेक किया तो लगभग 97 के आसपास आता है और लगभग खाना खाने के बाद थोड़ा बहुत अंतर आता है, तो यानी बहुत अच्छा है साथियों। ब्लड प्रेशर भी बहुत अच्छा है। यानी कि कहने का मतलब हमारा कि हम कंटिन्यू साथियों अपने शरीर के लिए हम सुबह टाइम दें, एक्सरसाइज जरूर करें साथियों। क्यों? क्योंकि अपन come back to point point पे लौटते हैं कि अपन ने चर्चा की अभी कि अपन जो अपना इंसुलिन होता है, जो पेनक्रियाज होता है, वो इंसुलिन को सेक्रेट करता है, जो हमारे शुगर को, शर्करा लेवल को यानी ग्लूकोज लेवल को रेगुलेट करता है साथियों हमारे ब्लड में। अगर हमारे ब्लड में ऐसा कहा जाए कि ग्लूकोज की मात्रा लगातार बढ़ती जाएगी, यानी कि शक्कर की मात्रा लगातार बढ़ती चली जाएगी साथियों, तो आपको डायबिटीज़ के सिम्टम्स आएंगे, ब्लड आपका पतला होना चला शुरू हो जाएगा, इम्यून पावर लॉस होना शुरू हो जाएगा, किडनी खराब होना शुरू हो जाती है, इनफर्टिलिटी और इम्पोटेंसी की समस्या शुरू हो जाती है और आँख खराब होती है। तो साथियों तीन चार आर्गन सबसे पहले आपका वीक होगा, एक तो किडनी, दूसरा आँख और तीसरा सेक्सुअल डिसऑर्डर। ये डायबिटीज़ में होता है। और साथियों आप विश्वास नहीं मानेंगे, जिनको हो गया है उनको भी करना चाहिए, लेकिन एक स्वस्थ आदमी को भी ये ध्यान देना चाहिए कि हमको भी तो हो सकती है। अगर हम शुरू से प्रॉपर एक्सरसाइज करें, प्रॉपर हम जो नेचुरल डाइट है उसको हम लें, और जो चीज़ें नहीं, जैसे नमक, सफ़ेद वाला नमक कम से कम उपयोग करें, क्योंकि उसके बिना तो काम नहीं चलेगा, लेकिन कम से कम उपयोग करें। ज़्यादा से ज़्यादा अपन सेंधा नमक, काला नमक जो आते हैं इनको उपयोग करें, क्योंकि ये रॉक यानी चट्टान से निकलने वाले नमक होते हैं, इसमें संपूर्ण मिनरल्स होते हैं जो हमारे शरीर को चाहिए, तो अपन इनको सेवन करें। क्या हम शक्कर से बनी चीज़ों को ना खाएंगे तो काम नहीं चलेगा? आप गुड़ की बनी चीज़ें खा सकते हैं, गुड़ की चाय पीजिए, गुड़ दूध के साथ खाइए, नाश्ते में लीजिए, रात को खाइए, दिन में खाइए, वो आपके लिए वरदान है, वो भी काले कलर का गुड़। तो ये आपके हमारे शरीर के लिए बहुत ही अच्छा रहेगा। उसमें फास्फोरस पाया जाता है साथियों, तो पाचन के लिए बहुत अच्छा काम करता है, लीवर के लिए बहुत अच्छा काम करेगा और आपके हमारे आपके इंसुलिन को भी वो ऐसा कहा जाए कि पनक्रियाज को भी हेल्प करता है, जो इंसुलिन सेक्रेशन करती है, उसके लिए भी बहुत अच्छा काम कर जाता है। और ब्लड को भी आपके क्षारीय बना के रखता है, एसिड नहीं बढ़ने पाता, शर्करा लेवल को भी कंट्रोल कर देता है। तो <clears throat> एक स्वस्थ आदमी को उसको लेना चाहिए और एक बीमार को भी लेना चाहिए। पर अगर बीमार हैं तो अपने डॉक्टर से एडवाइस से लें, या कि जो भी वैद्य हैं, जो भी जानकार हैं, उनके एडवाइस से लें, या खुद जानकार हैं तो उसके हिसाब से करें साथियों। तो जो हमारा कहने का तात्पर्य साथियों कि सुबह हम अपने शरीर के लिए समय दें, एक्सरसाइज निश्चित तौर पर प्रतिदिन करें, कोई एक्सक्यूज नहीं साथियों। देखिए, कुछ ऐसा चीज़ होता है कि मजबूरी होती है, कुछ ज़रूरी है लेकिन कुछ मजबूरी होती है। चाहे तो हम अभी से अपने शरीर को समय देना शुरू कर दें, चाहे हम 10-25 लाख रुपए खर्चा करें, और चाहे तो ज़िंदगी भर हम medicine लेते रहें साथियों। तो हमारा ये मानना है कि अगर हमको जितने दिन जीवित रहें तो कम से कम घुल घुल के तो ना जिएं, स्वस्थ होके जिएं साथियों। तो जो मैं चाहता हूँ साथियों कि प्रतिदिन अपने स्वास्थ्य के लिए हम समय दें। अगर हम नहीं देंगे तो ये शरीर समय मांग लेगी। एक्सरसाइज करें, खान पान को मेंटेन करें, स्वाद के हिसाब से नहीं, हम स्वाद स्वास्थ्य के हिसाब से भी भोजन लें और जो भी चीज़ें हम खाते हैं उसके हिसाब से खाएं। फास्ट फूड इन चीज़ों को अवॉइड करें, घर की बनी चीज़ लें, सलाद युक्त भोजन लें साथियों। ऐसा चीज़ लें जिसमें से विटामिन, प्रोटीन्स और जो भी न्यूट्रास्यूटिकल्स प्रॉपर्टीज हैं वो मेंटेन हो। तो अगर हम ऐसा करते हैं साथियों तो हम डायबिटीज़ मुक्त हो जाएंगे। बाकी बहुत सारी दवाइयाँ भी डायबिटीज़ की आती हैं, हम भी देते हैं लोगों को और लोगों को अच्छा आराम हो रहा है। लेकिन जब तक अगर वो परिवर्तन नहीं करेंगे वो कभी नहीं ठीक हो सकते हैं साथियों, क्योंकि आयुर्वेद का पहला सिद्धांत है, आप लोग जान लीजिए, क्योंकि आयुर्वेद से बड़ी कोई चिकित्सा नहीं है, वो जन्मदाता है, चिकित्सा के जन्मदाता ही आयुर्वेद है, आप सब जानते हैं। उसका पहला सिद्धांत है कि जिस वजह से हमारे आपके शरीर में जो भी मर्ज हो रहा है, सबसे पहले उस वजह को रोकना पड़ेगा। अगर हम उस वजह को नहीं रोकते तो मर्ज कभी नहीं ठीक हो सकता। कोई medicine नहीं है दुनिया में जो उसको ठीक कर सके। सबसे पहला काम है कि उस वजह को हम ख़त्म करें जिस वजह से वो रोग हमारे शरीर में आ रहा है। और मैं आपको बता दूं, दुनिया की सबसे बड़ी पैथोलॉजी हमारी आपकी खुद की शरीर है। वो खुद बता देती है कि आपके शरीर में क्या रोग है, क्या सिम्टम्स आ रहे हैं, कहाँ फीलिंग हो रही है। हमारे शरीर से बड़ा दुनिया में कोई भी पैथोलॉजी नहीं है साथियों। आपको पता चल जाएगा कि कल हमने रात को ये चीज़ खाया था तो हमारे शरीर में आज ये लक्षण है। आप अगले दिन देखेंगे हमने ये खाया था तो ये लक्षण है। और प्रतिदिन शरीर आपको आठ घंटे में अपडेट दे देगी हर खाने का।
क्या अच्छा था कि बुरा था, हर खाने का, हर पीने का। तो हमारा कहने का मतलब साथियों कि सबसे बड़े पैथोलॉजी अपने शरीर को महसूस करें, इसको समय दें और प्रॉपर एक्सरसाइज करें साथियों। जब तक जब एक्सरसाइज करेंगे तो पूरे शरीर में क्या होगा, पसीना निकल जाएगा साथियों, एनर्जी लॉस हो जाएगी। तो जो शक्कर बढ़ रहा है, जो ग्लूकोज बढ़ रहा है, उसका सही उपयोग हो जाएगा साथियों और कभी भी शरीर में बढ़ेगा नहीं साथियों। हमारे बीच में ऐसे कई साथी हैं जो डायबिटीज़ के शिकार थे, लेकिन आज स्वस्थ हैं, क्योंकि अब शरीर को समय देते हैं और लाइफ स्टाइल अच्छा जीते हैं। और साथियों, मैं वही चीज़ कहता हूँ जो मैं खुद करता हूँ। मैं नमक, शक्कर और चाय, इन तीनों से परहेज करता हूँ। बहुत सारे साथी ऐसे हैं कि जिनके यहाँ मैं जाता हूँ, जो मुझे मेरे साथ सफ़र करते हैं, ट्रेनों में हर जगह जाते हैं, वो देखते हैं कि मैं कभी भी समोसा, चाय, इन चीज़ों का नहीं, दिन में खाता हूँ, शाम को खाना खाता हूँ, अंकुरित अनाज लेता हूँ, फ्रूट्स लेता हूँ, इस और गुड़ खूब खाता हूँ साथियों। काले कलर का गुड़ मैं फतेहपुर यूपी से जब जाता हूँ तो वहाँ से 20 किलो, 25 किलो, 50 किलो गुड़ मैं ला लेता हूँ और कंटिन्यू उपयोग करता हूँ और बहुत अच्छा है साथियों, बड़ा अच्छा लगता है। क्योंकि दुनिया में सबसे बड़ा सुख यही है कि जीवन अपना हेल्दी हो, हम स्वस्थ हो साथियों। इससे बड़ा दुनिया में कोई सुख नहीं है। हमने ऐसे ऐसे भी लोग देखा है, घर में अरबों खरबों रुपए है, लेकिन शरीर के प्रति से पूरी तरीके से शरीर से टूटे हुए हैं, कुछ खा नहीं सकते, उस धन का उनके लिए कोई महत्व नहीं है साथियों। इसलिए दुनिया में सबसे बड़ा धन क्या है, हमारा आपका स्वास्थ्य है। तो साथियों बस आज इतना ही। अगर हमारा वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगता है तो इसको लोगों तक ज़रूर पहुंचाएं, इसको शेयर करिए और चैनल को हमारे सब्सक्राइब कर लीजिए साथियों, बेल आइकन को ऑन कर लीजिए, क्योंकि हम आपसे रूबरू होते रहेंगे, हम आपसे चर्चा करते रहेंगे। तो बस आज इतना ही साथियों, THANK YOU.